ये जो टीयर थ्री सेलेक्टर आपको दिख रहा है ये आपको बिल्कुल फ्री में मिल सकता है। यस, एक रुपये भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपको ये सेलेक्टर मिल जाएगा पूरा फ्री में। लेकिन एक चीज़ याद रखो कि इस सेलेक्टर से आप सारे के सारे कैरेक्टर नहीं ले सकते। इसमें आपको कौन-कौन से कैरेक्टर मिलेंगे, चलो पहले मैं ये बता देता हूँ, उसके बाद में मैं आपको बताऊँगा कि इसको कैसे आप ले सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो देखो, इस सेलेक्टर से आप कैप्टन अमेरिका, यस, इसको आप इस सेलेक्टर से सिलेक्ट कर सकते हो और कैप्टन अमेरिका इस वाले यूनिफॉर्म से काफ़ी अच्छा यूज में आ जाता है। लाइक पीवीपी भी खेल सकते हो, इसके थर्ड स्किल में काउंटर अटैक है, तो टाइमलाइन बैटल में भी नए प्लेयर के लिए थोड़ा बहुत काम कर देगा और इसका डैमेज काफ़ी अच्छा है। तो वर्ल्ड बॉस लेजेंड वगैरह भी अगर खेलना हुआ तो आप इसको आराम से यूज कर सकते हो, इससे आप खेल सकते हो। हाँ, थोड़ा सा प्रॉक में दिक्कत होता है, इसलिए आप यहाँ पे मिनी रेज लगा सकते हो। बाकी अगर चाहो तो प्रॉक वाला ऑब्लिक्स पे भी काम कर सकते हो। एक तो ये कैरेक्टर हो गया जो कि आपको टीयर थ्री सेलेक्टर से मिलेगा, और दूसरा जो कैरेक्टर है वो है Iron Man. Yes, Iron Man भी आपको मिल जाएगा टीयर थ्री सेलेक्टर से। ये जो अभी फ्री में मिलने वाला है, इसमें आपको आयरन मैन भी टीयर थ्री में मिल जाएगा। अब देखो, इसको भी आप यूज़ कर सकते हो। अगर चाहो तो लेटेस्ट वाला यूनिफॉर्म ले सकते हो। मैंने यहाँ पे लेटेस्ट वाला यूनिफॉर्म नहीं लिया है क्योंकि मैं यहाँ पे इसको यूज़ कर रहा हूँ ब्लास्ट विलेन के तौर पे, और आप चाहो तो नया वाला यूनिफॉर्म भी ले सकते हो और ये भी अच्छा खासा डैमेज दे देता है। ये सिर्फ पीबीई के लिए है, यानी कि वर्ल्ड बॉस लेजेंड वगैरह खेलना हुआ या फिर वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट वगैरह खेलना हुआ तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। और प्रॉक फ्रेंडली है तो प्रॉक वाला ऑब्लिक्स लगा के भी आप इसको आराम से यूज कर सकते हो। ये तो हो गया दूसरा कैरेक्टर। अब जो तीसरा कैरेक्टर हमको मिलने वाला है इस टीयर थ्री सेलेक्टर से, वो है स्पाइडरमैन। यस, स्पाइडरमैन भी आपको इस टीयर थ्री सेलेक्टर से मिल जाएगा और ये नंबर वन कैरेक्टर है टाइमलाइन बैटल के लिए, specially for new player. Yes, इसको आपको बिल्ड करना है, ये आपके पास होना चाहिए, चाहे कैसे भी करो लेकिन ये आपके पास होना चाहिए। इसका जो फोर स्किल है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप चाहो तो वीडियो देख सकते हो, बहुत सारे वीडियोज़ मैंने बना दिया है स्पाइडरमैन पे। मेरा स्पाइडरमैन टीयर फोर पे है दूसरे वाले अकाउंट पे, तो आप चाहो तो वीडियो भी देख सकते हो। जीन ग्रे को मारना हुआ या फिर गोर को मारना हुआ या फिर किसी को भी मारना हुआ टाइमलाइन बैटल में, आप आराम से स्पाइडरमैन को यूज़ करके मार सकते हो, इसका फोर्थ स्किल यूज़ करके और इसका फाइव स्किल यूज़ करके। मैंने वीडियो में डिटेल में बताया है, तो आप चाहो तो वीडियो वगैरह देख सकते हो। स्पाइडरमैन वाला how to kill Jean Grey वगैरह बहुत सारे वीडियो मैंने बना दिए हैं, ठीक है। तो ये कैरेक्टर आपको मिल जाएगा और ये मस्ट हैव कैरेक्टर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है स्पेशली फॉर न्यू प्लेयर, क्योंकि टाइमलाइन बैटल ही एक ऐसा जगह है जहां से हमको फ्री में क्रिस्टल मिलते हैं। तो ये हो गया हमारा तीसरा कैरेक्टर। अब चौथा कैरेक्टर जो है जो हमको मिलने वाला है फ्री में, यानी कि इस टीयर थ्री सेलेक्टर से, वो है थॉर। यस, ये भी आपको मिल जाएगा इस टीयर थ्री सेलेक्टर से और ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है कि ये हर जगह काम आता है।
A B X, A B L, world boss legend, world boss ultimate, dimension mission, dispatch mission, किसी भी गेम, स्टोरी मिशन, किसी भी गेम, गेम मोड में आप इसको लगा दो, ऑटो पे आराम से कर देगा। यस, टीयर 3 पे कर देगा। थोड़ा सा आप इसको बिल्ड कर लो। देखो मैंने यहाँ पे अच्छे से बिल्ड भी नहीं किया है, फिर भी मेरा थोड़ा अच्छा काम कर रहा है। मतलब story mode, dimension, dispatch mission सब कुछ कर रहा है, वर्ल्ड बॉस लेजेंड तक कर रहा है इस वाले बिल्ड से। उरूज एक भी नहीं लगाए हैं। हाँ, मैंने इसको सी टी पी ऑफ जजमेंट दिया है। अगर आपके पास जजमेंट नहीं है तो फिर वो मिनी रेज वाला जो ऑब्लेक्स आया है वो आप दे सकते हो। मैंने उस पर वीडियो बना दिया है, आप चाहो तो देख सकते हो कि कैसे काम करता है। लाइक इस तरह का कुछ इफेक्ट आता है। तो यहाँ पे ऊपर आप लाइटिंग डैमेज दे दो और नीचे इस तरह का इंक्रीज बेसिक डैमेज बाई 0.8% या फिर 1% जो भी आता है वो लगा दो, तो आपका काम थॉर कर देगा बहुत आराम से और हर जगह काम करता है ये। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। लाइक अगर आपको PBE के लिए कैरेक्टर चाहिए तो आप थॉर को टीयर 3 सेलेक्टर से लेना, और अगर आपको टाइमलाइन बैटल के लिए कैरेक्टर चाहिए तो फिर आपको लेना होगा स्पाइडरमैन को। दो कैरेक्टर जो इस टीयर 3 सेलेक्टर से मिलने वाले हैं इंपॉर्टेंट जो हैं ज़्यादा, वो स्पाइडरमैन और थॉर, ये दो कैरेक्टर है। बाकी कैप्टन अमेरिका को भी आप थोड़े देर के लिए रुक सकते हो, इसको मैनुअली कर सकते हो, इसकी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और आयरन मैन का भी वही हाल है, इसका भी कहीं पे ऐसा खास रिक्वायरमेंट नहीं है, तो आप इसको भी होल्ड कर सकते हो। यानी कि इस टीयर 3 सेलेक्टर से आपको दो कैरेक्टर चूज़ करने हैं, जिसमें से एक है स्पाइडरमैन टाइमलाइन बैटल के लिए और दूसरा है थॉर PBE के लिए, यानी कि हर गेम मोड के लिए। लाइक जैसे कि मैंने बताया story mode, dimension mission, dispatch mission, A B X, A B L, world boss ultimate, world boss legend, हर जगह काम आता है। तो ये हो गए हमारे चार कैरेक्टर जो हमको इस टीयर 3 सेलेक्टर से मिल जाएंगे। तो अब हम बात कर लेते हैं कि ये टीयर 3 सेलेक्टर हमको फ्री में कैसे मिलेगा। यहाँ पे लिखा है a bonus item will be send to everyone who made their first purchase during the event, यानी कि जब आप कुछ खरीदोगे इस गेम में तभी आपको ये टीयर 3 सेलेक्टर मिलेगा और आपको खरीदना नहीं है। यस, आपको खरीदना नहीं है, आपको फ्री में मिल जाएगा। कैसे? देखो, मैं अपने चैनल पे गिव अवे करता हूँ। गिव अवे क्या करता हूँ मैं? डॉलर डील गिव अवे करता हूँ, यानी कि मैं आपके अकाउंट में खरीदूंगा, सामान खरीदता हूँ, 200 क्रिस्टल खरीदता हूँ पैसे लगा के। आपको अगर फ्री में ये सेलेक्टर चाहिए, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन को ऑन कर लो। अगले महीने जैसे ही डॉलर डील आएगा हम फिर से करेंगे गिव अवे, और अगर आप जीते उसमें तो फिर आपके अकाउंट में मैं 200 क्रिस्टल खरीद दूंगा, जो कि 89 रुपीज़ में मिलता है। डॉलर डील करके एक इवेंट आता है और वहाँ से आपको मिल जाएगा ये टीयर 3 सेलेक्टर, वो भी बिल्कुल फ्री में। यस, यहाँ पे इस तरह से आपके अकाउंट में आ जाएगा। मैंने टोनी स्टार्क स्टेज परचेज किया है तब जाके ये मुझे मिला है। हालांकि मैं पहले से वीआईपी हूँ, मैं वीआईपी 3 हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो, ये देखो यहाँ पे मेरा वीआईपी 3 बता रहा है। तो आप चाहे कितने भी वीआईपी हो या फिर कितनी बार भी आप खरीद चुके हो, लेकिन अगर आप इस इवेंट में यानी कि ये अपडेट आने के बाद अगर कुछ खरीदते हो तो आपको एक बार फिर से ये सेलेक्टर फ्री में मिल जाएगा। हालांकि देखो अभी मुझे मिला है, लेकिन मेरे पास सारे के सारे कैरेक्टर टीयर 3 है। जितने भी कैरेक्टर यहाँ से मिल रहे हैं, देखो ये चार कैरेक्टर हमको यहाँ से मिल रहे हैं। जैसे कि मैंने शुरू में बताया कि आपको स्पाइडरमैन मिलेगा, थॉर मिलेगा, आयरन मैन मिलेगा और कैप्टन अमेरिका मिलेगा। ये चार कैरेक्टर आपको मिलेंगे और ये चारों के चारों मेरे पास ऑलरेडी टीयर 3 पे हैं। तो अब मैं कौन सा कैरेक्टर चूज करूँ यहाँ से? मान लो कि मेरे पास है, आपके पास भी है, तो अब आपको कौन सा कैरेक्टर यहाँ से टीयर 3 सेलेक्टर से चूज करना है। तो देखो उसी कैरेक्टर का आप यहाँ पे सेलेक्ट करो जिसको आपको टीयर 4 करना है, क्योंकि इससे आपको बायोमेट्रिक मिलेगा और आप अपने कैरेक्टर का लेवल इंक्रीज कर सकते हो। लाइक मेरा थॉर अभी 72 पे है, अगर मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, जो कि मैं इसको टीयर 4 करने वाला हूँ, तो यहाँ से मुझे मिल जाएंगे 512 बायोमेट्रिक और इसको मैं इस्तेमाल करूँगा थॉर को लेवल 80 करने में और इसको टीयर 4 करने में। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है थॉर और थॉर का मेरा बायोमेट्रिक मिल गया है 512 और इसको मैं लेवल 80 करूँगा और इसको मैं नेक्स्ट टीयर 4 करने वाला हूँ। तो अगर आपके पास भी ऐसे सारे कैरेक्टर हैं जो कि टीयर 3 सेलेक्टर से मिल रहे हैं, तो आप उसी कैरेक्टर को चूज़ करना जिसको आपको लेवल 80 करना होगा या फिर टीयर 4 करना होगा, क्योंकि जब आपके पास सेम कैरेक्टर के बायोमेट्रिक रहेंगे तो आपको बोनस मिलेगा। लाइक यहाँ पे देख सकते हो बोनस मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा एक्सपी ज़्यादा मिलता है, ये जो एक्सपी गेन वाला यहाँ पे दिख रहा है ना, ये ज़्यादा मिलता है। तो कम बायोमेट्रिक में आपका लेवल अप हो जाता है। तो इस तरह से आप यहाँ पे यूज कर सकते हो इस टीयर 3 सेलेक्टर को, अगर आपके पास पहले से ही सारे के सारे टीयर 3 कैरेक्टर मौजूद है। समझ में आ गया आपको कैसे लेना है फ्री में ये टीयर 3 सेलेक्टर। बाकी देखो ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।